माता ब्रह्मचारिणी की कथा। अपने पूर्व जन्म में माता सती ने अपने पिता राजा दक्ष के यज्ञ में आत्मदाह कर लिया था, जिसके बाद अपने अगले जन्म में उन्होंने हिमालय राज के घर जन्म लिया और शिवजी को अपने पति के रूप में पाने के लिए कठोर तप शुरू कर दिया। माता पार्वती जी ने एक हजार वर्षों तक केवल फल और जड़ें खाकर जीवन यापन किया और उसके बाद सौ वर्षों तक उन्होंने सिर्फ साग-सब्जियों पर निर्वाह किया। कुछ दिनों तक उन्होंने कठोर उपवास रखा, खुले आसमान के नीचे बरसात और धूप की प्रचंड गर्मी को सहन किया। इतनी कठिन तपस्या के बाद उन्होंने तीन हजार वर्षों तक जमीन पर गिरे हुए बेलपत्र ही खाकर भगवान शिव की आराधना की। इसके बाद उन्होंने सूखे बेलपत्रों को भी खाना छोड़ दिया और कई हजार वर्षों तक बिना कुछ खाए पिए तपस्या में लीन रहीं। क्योंकि उन्होंने पत्तों को भी खाना छोड़ दिया था, इसलिए उन्हें अर्पणा नाम से भी जाना जाता है। कई हजार वर्षों की इस कठिन तपस्या के कारण ब्रह्मचारिणी देवी का शरीर एकदम क्षीण हो उठा। उनकी यह दशा देखकर उनकी माता मेना अत्यंत दुखी हुई और उन्होंने उन्हें इस कठिन तपस्या से विरक्त करने के लिए आवाज दी, उमा। तब से देवी ब्रह्मचारिणी का एक नाम उमा भी पड़ गया। उनकी इस तपस्या से तीनों लोकों में हाहाकार मच गया। देवता, ऋषि, सिद्धगण, मुनि सभी देवी ब्रह्मचारिणी की इस तपस्या को अभूतपूर्व पुण्यकृत्य बताते हुए उनकी सराहना करने लगे। अंत में पितामह ब्रह्मा जी ने आकाशवाणी के द्वारा उन्हें संबोधित करते हुए प्रसन्न स्वर में कहा, हे देवी, आज तक किसी ने ऐसी कठोर तपस्या नहीं की जैसी तुमने की है। तुम्हारे इस अलौकिक कृत्य की चारों ओर सराहना हो रही है। तुम्हारी मनोकामना सर्वतोभावेन परिपूर्ण होगी। भगवान चंद्रमौली शिवजी तुम्हें पति रूप में प्राप्त अवश्य होंगे। अब तुम तपस्या से विरत होकर घर लौट जाओ, शीघ्र ही तुम्हारे पिता तुम्हें बुलाने आ रहे हैं। तो इस प्रकार से माता को ब्रह्मचारिणी के नाम से भी जाना जाता है। माता की पूजा करने से जातक तप करने के योग्य बन जाता है और उसके काम सफल हो जाते हैं।